नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक और नए Sunday comment box part 2 यानी Monday Reply Box में। तो गाइस ज़्यादा बातें ना करते हुए सीधा मेन मुद्दे पर आते हैं और आज की वीडियो शुरू करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन, फरेब सर मेरा नर खरगोश एट मंथ का है, पहली बार मादा खरगोश से मीटिंग किया और मादा खरगोश बच्चे दिया और बच्चे 25 दिन के हो गए हैं और उसके बाद नर खरगोश मीटिंग नहीं कर रहा है, क्या करें सर? इस पर वीडियो बनाओ सर रिप्लाई। तो भाई आप एक महीने नर खरगोश को मादा खरगोश से अलग रखें, फिर मीटिंग करवाएं, इससे भी मीटिंग करने का चांस बढ़ जाएगा। Next question, R M G Gaurav, 22 days के हो गए हैं खरगोश के बच्चे, कब से उनका दूध छुड़वा दूं भाई, जल्दी बताएं प्लीज। तो इसका आंसर है अभी कम से कम चार से पाँच हफ्ते बाद। Next question, Armaan Khan, male male mating करते हैं? तो इसका आंसर है नहीं, बट कभी कभी मेल आपस में ही ऐसी हरकतें करने लगते हैं। Next question, Rahul Saini, sir मेरा Rabbit मेल हीट पर आता है, फीमेल मीटिंग नहीं करने देता है, मीटिंग करने पर काटता है, प्लीज रिप्लाई मी। तो भाई आप नर खरगोश को एक महीने उससे अलग रखें, हो सकता है आपकी मादा खरगोश प्रेग्नेंट हो, वरना प्रॉब्लम हो जाएगी। Next question, MD Irfan, sir हम अपने रेड आई वाले मादा से ब्लैक आई वाले बेबी कैसे लें, प्लीज सर बताएं। तो भाई अगर आपको ब्लैक आई वाले बच्चे चाहिए तो आपको ब्लैक आई वाले नर खरगोश से अपनी रेड आई वाली मादा खरगोश का मीटिंग करवाना होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, खुशी परवीन, मेरे पास दो फीमेल Rabbit है, दोनों बहुत लड़ती हैं, दोनों को अलग अलग रूम में रखना पड़ता है, क्या करें? तो देखिए जब मादा खरगोश में हार्मोनल चेंजेस होता है या वो हीट पर होती हैं तभी एक दूसरे से फाइट करती हैं, ऐसे में उन्हें अलग रखना ही ज्यादा बेटर रहता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, रोहन, नमस्ते सर। नमस्ते ब्रो। सर मेरा खरगोश बिल में बच्चे दिया है, मुझको पता है, लेकिन बिल में नहीं जाता है, क्या बिल से बच्चे को बाहर निकालें, प्लीज Sunday comment box. तो भाई अगर आपकी मादा खरगोश ने बिल के अंदर बच्चे दिया है और अगर हमेशा आप अपने खरगोश को बिल के पास ही रखते हैं तब वो रात में बच्चों के पास जरूर दूध पिलाने के लिए जाती होगी, जो शायद आप नहीं देख पाते हैं, इसलिए बच्चों को बाहर निकालने की जल्दबाजी ना करें। और अगर आपको हंड्रेड परसेंट यकीन है कि वो रात हो या दिन कभी भी बिल के अंदर नहीं जाती है, तब बच्चे बिल के अंदर जीवित ही नहीं होंगे, आप बाहर निकाल सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, डीसी गेमर, मेरे पास दो खरगोश थे पर मेरा एक खरगोश बीमार होकर मर गया, तो मेरा अकेला Rabbit सैड हो गया है। तो भाई आप उसे अभी बहुत ज़्यादा अकेला ना छोड़ें, वरना वो डिप्रेशन में जाकर मर सकता है अकेलेपन की वजह से। नेक्स्ट क्वेश्चन, हंसी खुशी, अगर घास ना हो तो पूरे दिन क्या खिला सकते हैं? तो देखिए घास और हे तो Rabbit का मेन डाइट ही है, बट ना मिलने की कंडीशन में आप online rabbit hay and feed pellets purchase करके खिला सकते हैं। Next question, Gujjar boy, sir ji मेरी मादा खरगोश दस तारीख से खाना कम खा रही है, मैंने उसे पिछले महीने पंद्रह तारीख को ली थी, मैंने उसको सिर्फ एक मादा खरगोश ही ली थी, मैंने नेस्टिंग बॉक्स भी रख दिया है। तो देखिए आपको ज़्यादा टेंशन नहीं लेना है, बस आपको उसका अच्छे से ध्यान रखना है, वो प्रेगनेंसी पूरी हो जाने पर बच्चे जरूर डिलीवर कर देगी। नेक्स्ट क्वेश्चन, श्वेता मन्ना, भाई फीमेल Rabbit के ब्रीडिंग के कितना दिन बाद बेबी होता है, प्लीज बोलो। तो भाई इसका आंसर है उनतीस से बत्तीस दिन में। नेक्स्ट क्वेश्चन, सचिदा खातून, मेरा खरगोश तो दूध ही नहीं पिलाती है और बच्चे मर जाते हैं, क्या करें? तो देखिए, जब मादा खरगोश बच्चे जन्म दे दे तब आप सिर्फ और सिर्फ उसके खाने पीने पर ज्यादा ध्यान दे, वो दूध जरूर पिलाएगी। और अगर उसे दूध ही जनरेट नहीं होगा तब वो कैसे पिला पाएगी? इसलिए आप अच्छे से खिलाए पिलाएं और उसके दूध ना पिलाने पर आप खुद ही मादा खरगोश को इसी तरह से पकड़कर बच्चों को दूध पिला दिया कीजिए, क्योंकि बिना दूध के तो बच्चों का जीना नामुमकिन है। Next question, Pankaj vlog, I mean sir, मेरी Rabbit जब बेबी देती है तो एक या दो घंटे में बेबी को दूध पिलाती है? तो इसका आंसर है नहीं। जब मादा खरगोश बच्चों को जन्म देती है तब वो उन्हें चाट कर साफ करती जाती है और दूध भी पिलाती जाती है, क्योंकि वो दोबारा कम से कम ग्यारह से बारह घंटे बाद ही दूध पिलाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, निविर, मेरे खरगोश ने चार बच्चे दिया है, क्या उसको एप्पल खिला सकते हैं? तो इसका आंसर है यस, माँ खरगोश को एप्पल खिला सकते हैं बट लिटिल अमाउंट में। नेक्स्ट क्वेश्चन, राहुल परेवा, सर मेरी फीमेल सिक्स मंथ की हो गई है पर वो हीट पर नहीं है, क्या करें? वो हीट पर आ जाए तो भाई आप उसे अच्छे से खिलाए पिलाएं, वो हीट पर आ जाएगी। और मादा खरगोश को हीट पर कैसे लाएं, इस पर भी मैंने वीडियो बनाया हुआ है, Link आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप जाकर देख सकते हैं। Next question, Aryan Kasana, sir मेरी मादा खरगोश तेरह दिन पहले घोंसला बनाने लगी, क्या वह बच्चे देगी? ज्यादातर खाना खाकर बैठना ही पसंद करती है, पर हमें पता नहीं चल रहा है कि वह बच्चे देगी या नहीं। हमने हाथ लगाकर भी देख लिया पर कुछ महसूस नहीं हुआ। तो देखिए आप बत्तीस दिन तक वेट कर लीजिए, सब कुछ क्लियर हो जाएगा। और इनका दूसरा कमेंट है, सर मेरी मादा खरगोश ने पहले दूसरों के घरों में पांच बच्चों को जन्म दिया था और वो दो को खा लिया, अब मेरे घर पर आई है और वह प्रेग्नेंट है, क्या वह अभी भी बच्चों को खाएगी? तो इसका आंसर है नहीं, क्योंकि अगर वो बच्चे खाने वाली होती तो एक बच्चे को भी जिंदा नहीं छोड़ती और सभी को खा जाती। नेक्स्ट क्वेश्चन, एल डब्ल्यू, मेरा खरगोश का बच्चा है नहीं खाता, बहुत कोशिश की, कैसे इंट्रोड्यूस करें हे बन्नी को? तो देखिए आप हे यानी सूखी घास हमेशा बच्चों के पास रखें और नरम चारा वगैरह थोड़ा कम दें, वो भूख लगने पर धीरे धीरे खाना स्टार्ट कर देंगे। Next question, Ayush funny boy, भाई क्या हमें खरगोश का जोड़ा एक कलर में ले आना चाहिए? तो देखिए भाई, अगर आपको सिर्फ एक कलर के ही बच्चे चाहिए तो आप एक ही कलर के ले लो, और अगर अलग अलग कलर के बच्चे चाहिए तब आपको अलग अलग कलर के नर मादा खरगोश को ले आना चाहिए। Next question, X Y Z Misbah, भाई मेरे पास दो खरगोश हैं और मैंने उनको भी एक केज में रखता हूँ, वह पाँच मंथ के हैं, मेल एंड फीमेल। मेरे पास एक ही केज है, मैं अब क्या करूं? मेरा मेल Rabbit ब्रीदिंग करता है करता है, what to do please reply me on Sunday comment box. तो भाई अगर आप एक Rabbit लवर हैं और अपने खरगोश से प्यार करते हैं तो आप एक केज या पिंजरा और परचेस कर लीजिए, बस आपकी सारी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन, आदित्य शर्मा, मेरे खरगोश को बिल्ली ने काट लिया है और अभी तक जिंदा है, लेकिन कुछ खा पी नहीं रहा है, प्लीज हमारी मदद कीजिए, बताएं कि वो कैसे ठीक होगा, क्या करें उसका ट्रीटमेंट। तो भाई आप तो सबसे पहले उसके अंदर के डर को बाहर निकालें और जहां घाव है वहां डॉक्टर की सलाह से कोई आइंटमेंट लगाकर पट्टी करें, क्योंकि अगर वो डर की वजह से डिप्रेशन में चला गया तो फिर उसका बच पाना मुश्किल हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, एपी गेमर, सर मैं एक साल से Rabbit रखा हूँ, पर अभी तक उसने बेबीज नहीं दिया है, मेल और फीमेल एक साथ रहता है, please answer in Sunday comment box. तो भाई वैसे तो नॉर्मली खरगोश के बच्चे जब चार से पाँच महीने के हो जाते हैं तब वो पूरी तरह से मीटिंग करने लगते हैं, बट अगर किसी Rabbit में अंदरूनी कोई प्रॉब्लम होती है तब वो मीटिंग करने से बचने लगते हैं। इसलिए आपके नर या फिर मादा खरगोश में किसी एक में कोई प्रॉब्लम जरूर है। आप अपनी मादा खरगोश का मीटिंग किसी दूसरे नर खरगोश से करवा लीजिए, सब कुछ क्लियर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, हनुमान नायक, खरगोश को पिंजरे में रखता हूं और उसको खाना और पानी देता हूं तो बाहर पानी क्यों दिखाई देता है? तो मैं पानी को रात में नहीं रखूंगी, प्लीज रिप्लाई Sunday. तो भाई आप हमेशा चाहे रात हो या दिन अपने Rabbit के पास पानी देकर ही रखें। नेक्स्ट क्वेश्चन, लकी सिंह, भाई जी मेरी मादा खरगोश ने तीन या चार दिन पहले बच्चे दिया है, पर मेरा मेल उसको दौड़ा दौड़ा कर उसको बहुत ज़्यादा तंग कर रहा है, मैंने उसको केज में बंद कर दिया जी, पर फिर मादा उदास सी हो गई जी, क्या करूं बताओ जी प्लीज़। तो भाई इसका एकदम सिंपल उपाय है कि आप पिंजरे में रखकर उसे मादा खरगोश के पास ही रखें बस। नेक्स्ट क्वेश्चन, मेरा सफ़र, मेरा खरगोश अपने बदन की बाल नोच रही है, लेकिन जिस पिंजरे में है उसी में बाल जमा कर रही है, हमें क्या करना चाहिए? तो देखिए आप उसके पिंजरे में ही काटन देकर रखें बस। नेक्स्ट क्वेश्चन, अरुण प्रधान, मेरी मादा खरगोश ने चार बच्चे दिया था और वन मंथ बाद फिर से दे दिया, उससे दूर रखना है या नहीं? फिर वो छोटा बच्चा को मार देगा दबाकर, क्या उन बच्चों को नर खरगोश के पास छोड़ सकता हूँ? तो देखिए भाई, इसीलिए मैं कहता हूँ कि हमेशा बच्चे देने के बाद नर खरगोश को दूर रखना चाहिए, जिससे ये प्रॉब्लम ही ना हो। बट आप पहले के बच्चों को छोटे बच्चों से दूर रखें और अगर नर खरगोश उन्हें कोई नुकसान नहीं पहुंचाता है तो आप नर खरगोश के पास रखें, वरना उससे दूर ही रखें, काफ़ी बेटर रहेगा, क्योंकि नर खरगोश बच्चों को मीटिंग करने के चक्कर में नुकसान पहुंचा सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, शिवम जायसवाल, सर मेरा खरगोश मेरे कंधे पर चढ़ते चढ़ते गिर गया, एक पैर ऊपर करके चल रहा है, आगे वाला बचा कर। तो आप एक बार देख लीजिए कि हड्डी वगैरह तो नहीं टूटी है बस। उसके बाद आप नमक पानी और फिटकरी से उसके पैर की सिकाई कर दीजिए, वो नॉर्मल हो जाएगा। Next question, Sanjay Bhati, sir आप Rabbit बेबी को हमको दोगे? Reply in Sunday comment box. तो भाई इसका आंसर है यस, आपको दो से चार बच्चे मैं जब कहोगे तभी दे दूंगा, बट उसके लिए आपको मेरे पास आना होगा। Next question, PK music studio, rabbit को सरसों के पत्ते खिला सकते हैं क्या? सूखी पत्ती, प्लीज रिप्लाई Sunday को। तो इसका आंसर है यस, खिला सकते हैं, अगर आपका Rabbit खाना पसंद करता है तो, बट लिटिल अमाउंट में।
और गाइज वीडियो पसंद आने पर लाइक एवं चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। जय हिंद।